हेलो मेरे प्यारे बच्चों, उम्मीद करता हूँ आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, जबरदस्त होंगे। आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने बनाए उत्तर प्रदेश के number one educational platform UP board Hindi medium Vidyakul में। आप लोग आज पढ़ने वाले हैं सप्लीमेंट्री रीडर स्नैपशॉट का सेकंड चैप्टर, जिसका नाम है the address. इसको लिखा है मार्गा मिंको जी ने। बहुत ही खूबसूरत ये चैप्टर है क्योंकि इस चैप्टर में इन्होंने खुद की ही कहानी को बताया हुआ है, जो इनके साथ एक इंसिडेंट होता है उसी के बारे में इन्होंने बताया है। बहुत ही खूबसूरत ये चैप्टर है। ये चैप्टर हमें बहुत कुछ सिखाता है। तो आखिर इस चैप्टर में क्या है और इस चैप्टर से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स हैं उनको भी इस क्लास में आपको कराया जाएगा। तो इस पूरी क्लास को अंत तक जरूर देखिएगा, आपके लिए ये कंप्लीट वीडियो रहने वाली है। अब ये जो आपका चैप्टर है, इस चैप्टर में जो आप नैरेटर हैं, तो नैरेटर और उनकी माताजी, उनकी माताजी का नाम रहता है मिसेज एस, और जो हमारी नैरेटर होती हैं मार्गा मिंको जी, ये होती हैं। तो दो लोग हो गए। एक तीसरा इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है, तीसरा इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है मिसेज डॉर्लिंग का। जी हाँ, मिसेज जो डॉर्लिंग होती हैं वो मिसेज एस यानी कि नैरेटर की माताजी की एक पुरानी परिचित महिला होती हैं। और ये जो कहानी है ये वॉर के टाइम की है, जब हिटलर का शासन था और वहां पर वॉर का माहौल था और जो हिटलर के सैनिक थे वह लोगों को चुन चुन कर मार दे रहे थे, गैस चैम्बर्स में डाल दे रहे थे। तो वहां की स्थिति जो थी वो बहुत ही खराब थी, ठीक है। तो इन सब के बीच में क्या होता है कि जो मिसेस डॉर्लिंग होती हैं वो नैरेटर की माताजी से कहती हैं कि आप लोग बहुत परेशानी में हैं, पता नहीं वॉर के दौरान क्या हो, आप लोग यहाँ रहते भी हैं कि नहीं रहते हैं, तो आपकी जो कीमती सामान है वो आप मुझे दे दीजिए, मैं उसको सुरक्षित रख लेती हूँ और फिर जब आप कभी भी वापस आएंगे तो मैं आपको लौटा दूंगी। ये बात मिसेज एस को बहुत अच्छी लगती है। उनको लगता है कि मिसेज डॉर्लिंग कितनी अच्छी महिला है और वो भरोसा कर लेती हैं और सामान जो है वो मिसेज एस ले लेती हैं। ऐसे धीरे धीरे करते करते जितने भी पुराने एंटीक और प्रीशियस जो बिलोंगिंग्स होती हैं, जो सामान होते हैं, वो सारी चीजें जो है मिसेज एस जो है दे देती हैं मिसेज डॉर्लिंग को, और मिसेज डॉर्लिंग उसको लेकर के चली जाती है। और ये जो प्रस्ताव है सामान लेने का, है ना, ये खुद मिसेज डॉर्लिंग ही बोलती हैं कि आप लोग ऐसा कीजिए, अपने जो भी कीमती सामान है वो हमें दे दीजिए, मैं उसे सुरक्षित रख लूंगी और जब आप में से कोई भी वापस आएगा तो मैं उनको ये लौटा दूंगी। तो मिसेज एस को लगता है कि कितनी आ, कितनी अच्छी औरत है, है ना, कि हमारे लिए इतना रिस्क ले रही हैं। हिटलर जो है उसके सैनिक कभी भी किसी को भी पकड़ सकते थे, मार सकते थे, ठीक है जी। और ये लोग ज्यूज होते हैं, ज्यूज यानी कि यहूदी, और हिटलर जो है वो यहूदियों से नफरत करता था। उन, उसने हजारों लाखों यहूदियों को गैस चैम्बर्स में डाल के मार दिया, उनको पकड़ पकड़ के यातना गृह में डाल दिया जाता था। इस वजह से वहां की स्थिति बहुत ही ज्यादा दयनीय थी, बहुत ही क्रिटिकल सिचुएशन थी। तो इनको एक बेहतर ऑप्शन लगा कि ठीक है, अगर ये स्वयं से ही ये प्रपोजल दे रही हैं, ये प्रस्ताव दे रही हैं कि सामान को ये लेकर के जाएंगी, तो ये तो बहुत अच्छी बात है, ये तो हमारी हेल्प कर रही हैं। लेकिन जो हमारी नैरेटर होती हैं वो जब अपने घर पहुंचती हैं तो उनको कुछ अजीब सा लगता है। क्यों? क्योंकि वो जो सामान इनके घर में थे वो नहीं रहते हैं। वो अपने माताजी से पूछती हैं, इनकी माताजी बताती हैं, तो नैरेटर को बुरा लगता है, लेकिन उनकी माताजी पूरा एड्रेस बता देती हैं कि ये ऐसा ऐसा है। फिर क्या होता है, वही जो हमारी नैरेटर होती हैं, जब वॉर खत्म होता है, इनकी माताजी की मृत्यु भी हो जाती है, तो उसके बाद में नैरेटर को ख्याल आता है कि क्यों ना मैं वहां उस एड्रेस पर जा कर के जो है अपने माता जी का जो भी सामान है उनको देखूं और उनको अपने साथ ले जाऊं। तो वो ये सोचकर उस एड्रेस पे पहुंचती हैं। इसीलिए इस चैप्टर का नाम the address है, क्योंकि ये उस पते पर पहुंचती हैं जिस पते पर मिसेस डॉर्लिंग रहा करती हैं। लेकिन मिसेस डॉर्लिंग जो है अपने दरवाजे पर मार्गा मिंको जी को देख करके आश्चर्यचकित हो जाती हैं। वो पहले तो पहचान नहीं पाती हैं और फिर जब मार्गा मिंको जी अपना परिचय बताती हैं तो परिचय बताने के बाद भी वो सामान उन्हें नहीं लौटाती हैं। तो जो मार्गा मिंको जी हैं कैसे इस चीज को हैंडल करती हैं, वही इस पूरी कहानी में बताया गया है। चलिए शुरू करते हैं। The narrator decides to visit the address. तो नैरेटर जो होती हैं वो उस एड्रेस पर, उस पते पर जाने का निश्चय करती हैं। That was given by her, जो कि पता उनको दिया गया था बाय हर मदर, उनकी माता जी के द्वारा। Where all her family precious possessions were kept safely by Mrs Darling, जहां पर उनके परिवार के सभी जो कीमती बेशकीमती जो वस्तुएं थीं वो वहां पर सुरक्षित रखी गई थी मिसेस डॉर्लिंग के द्वारा। ऐसा मिसेस डॉर्लिंग ने कहा था कि मेरे पास सारा सामान सुरक्षित रहेगा। तो ये पता मिसेस एस जी ने दिया था, जो कि हमारी नैरेटर की माता जी होती है। The first time when the narrator visited the address, और पहली बार जो हमारी नैरेटर होती हैं जब वो उस एड्रेस पर, उस पते पर जाती हैं, Mrs Darling behaved in the most absurd manner. तो मिसेस जो डॉर्लिंग होती हैं वो बहुत ही विचित्र तरीके से व्यवहार करती हैं, यानी कि पहचानने से ही पहले इनकार कर देती हैं। फिर वो कहती हैं अच्छा मैंने तो ये एक्सपेक्ट किया था कि अब कोई नहीं आएगा वॉर के बाद। She refuse recognise the narrator, वो नैरेटर को पहचानने से मना कर देती हैं। And did not let her enter the house, और उनको अपने घर के भीतर आने नहीं देती हैं।
So the narrator returns empty handed और इसलिए जो हमारी नैरेटर होती हैं वो खाली हाथ वहाँ से वापस आ जाती हैं। अब सोचिए, इनका खुद का सामान, इनका खुद का सामान कोई मदद करने के बहाने ले गया है कि जब भी आप वापस आएँगे आपको सामान सुरक्षित मिलेगा। और जब ये पहुँचती हैं तो वो पहचानने से ही इनकार कर देती हैं और बाद में जब पहचानती हैं तो ये बताती हैं कि मैंने तो एक्सपेक्ट ही नहीं किया था कि कोई वॉर के बाद वापस आएगा भी। इतना होने के बाद भी वो अपने घर का दरवाज़ा नहीं खोलती हैं। और जब मिसेज जो है हमारी नैरेटर होती हैं, वो मिसेज डॉर्लिंग से बोलती हैं कि हमें आपसे कुछ बात करनी है तो मिसेज डॉर्लिंग ये कहती हैं कि अभी मेरे पास वक्त नहीं है, आप फिर कभी बाद में आइएगा और ये दरवाज़ा बंद कर लेती हैं। कितना विचित्र, कितना अजीब जो है बिहेवियर मिसेस डॉर्लिंग करती हैं। सोचिए, है ना? तो ये बहुत ही अच्छी कहानी है। आपको ये बताने के लिए, सिखाने के लिए कि कैसे एक वॉर के माहौल में एक व्यक्ति का घर छूट जाता है, उसके उस, वो जिन सामान से, जो वस्तुएँ जिनसे वो बहुत प्यार करता है, जिनसे उनकी यादें जुड़ी हुई होती हैं, वो सामान भी किसी और के पास है। लेकिन जब वॉर के बाद वो वहाँ जाती हैं तो वो सामान भी इनको मिलता है कि नहीं, ये कहानी में हम आगे जानेंगे। लेकिन जिस व्यक्ति के पास जिनके ऊपर इन्होंने भरोसा किया था, वो भी बदल चुका है, उसके मन में लालच है। वो अब उस सामान को वापस ही नहीं करना चाहता है। और ये देखिए मिसेस डॉर्लिंग का आप घर देख रहे हैं, यहाँ पे डॉर्लिंग लिखा हुआ है और यहाँ पर 46 लिखा हुआ है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आप देख सकते हैं कि कैसे जो मार्गा मिंका जी हैं वो इनके घर गई हैं और ये दरवाजे से झांक रही हैं। इन्होंने पूरा दरवाजा भी नहीं ओपन कर रखा है, सिर्फ थोड़ा सा दरवाजा उन्होंने ओपन कर रखा है और ये उसी से बात कर रही हैं। इन्होंने घर में अंदर आने के लिए भी नहीं बोला। The narrator is reminded of her mother. Narrator को अपनी माता जी की याद आ जाती है। मिसेज एस, जिनका नाम मिसेज एस होता है, who had given this address, जिन्होंने उनको ये एड्रेस दिया होता है टू हर्स एगो, है ना, काफी सालों पहले उनको दिया होता है। When in spite of war, जब वार के बावजूद they were living in Holland and she saw Mrs. Darling who was introduced to her as an old acquaintance of her mother. जब वो लोग वार के दौरान, है ना, मतलब वॉर चल ही रहा होता है, उस वो दौर चल रहा होता है, तो उसी दौरान जो मिसेस एस होती हैं, नैरेटर की माताजी, वो मिसेस डॉर्लिंग के बारे में बताती हैं, ठीक है, और उनसे बताती हैं कि हम मेरी पुरानी परिचित हैं। द नैरेटर नोटिस्ड, नैरेटर जो है ये ध्यान देती हैं, मेनी प्रीशियस आइटम्स की काफी जो कीमती सामान है, मिसिंग फ्रॉम their places, वह अपनी जगह से गायब हैं।
Then Mrs S told her, फिर मिसेस एस उनको बताती हैं that Mrs Darling was help her by taking her table cloth, कि बताती हैं कि मिसेस जो डार्लिंग है वो हमारी मदद कर रही हैं जो सामान है उनको यहाँ से हटाने में, उनको सेव रखने में। कौन कौन से सामान? By taking her table cloth, जो मेजपोश है, टेबल क्लोथ है, उसको ले जाने में। सिल्वर कटलरी, जो भी चांदी का सामान है, बर्तन है, उसको ले जाने में। एंटीक प्लेट्स, जो भी पुरानी बहुमूल्य प्लेट्स हैं उनको ले जाने में। लार्ज वाजेस, जो भी फूलदान हैं उनको ले जाने में, बड़े बड़े। And crockery to her house, और जो क्रॉकरी है, जो बर्तन है, उनको अपने घर ले जाने में वो मदद कर रही हैं। To keep in so custody, ताकि वो अपनी निगरानी में उनको रख सकें। In case they had to leave the house suddenly, कि यदि इस सूरत में कि हमको घर अचानक से छोड़ना पड़े तो वो इन सामान को अपनी निगरानी में रख सकें, इसलिए वो सारा सामान ले गई। यानी इनके घर का जो भी ज़रूरी सामान था, जो भी महँगा सामान था, सारा सामान जो मिसेस डार्लिंग थी वो अपने साथ ले गई, जिसमें क्या क्या था? टेबल क्लोथ था, यानी कि मेजपोश, सिल्वर कटलरी यानी कि चांदी के जो चम्मच होते हैं, जो सामान होते हैं वो, एंटीक प्लेट्स जो भी बेशकीमती पुरानी वस्तुएँ होती हैं वो, लार्ज वासेस जो बड़े-बड़े वासेस थे, फूलदान थे जिसमें फूल रखे जाते हैं वो, एंड क्रॉकरी और जो बर्तन के सामान है वो सारी चीजें टू हर हाउस, तो वो अपने घर ये सारी चीजें ले गई। The narrator decided to revisit the house of Mrs. Darling as she felt the urge to see all her mother's belongings. अब जब वॉर खत्म हो जाती है तो पहले तो ये नहीं सोचती हैं कि ये सामान हमें चाहिए, फिर इनको याद आता है कि वो जो सामान होता है वो इनकी माता जी से जुड़ा हुआ होता है, इनके बचपन की यादें होती हैं, तो उनकी इच्छा जगती है कि काश मैं उन सामान को छू पाती, तो इनको वो एड्रेस याद आता है, तो वो अपने माता जी को, माता जी का जो सामान होता है, है ना, उनको देखने की इनकी इच्छा जाहिर होती है, तो वो उस एड्रेस पर जाने का निश्चय करती हैं। She wanted to touch them, वह उनको छूना चाहती थी, फील देम, उनको महसूस करना चाहती थी, एंड रिमेंबर देम, और उनको याद करना चाहती थी, क्योंकि वो जो वस्तुएँ थी उनसे इनकी यादें जुड़ी हुई थी, इनसे उनकी बचपन की यादें थी, इनकी माता जी की यादें थी। चूंकि माता जी अब इस दुनिया में नहीं थी तो इसलिए थोड़ा सा इमोशनल एस्पेक्ट भी था, है ना, कि उनसे इनका इमोशनल लगाव था, तो इनको याद आ जाता है कि अच्छा वो तो मेरा ही सामान था, तो चलो एक बारी उनको छू लेते हैं, महसूस कर लेते हैं, याद कर लेते हैं। ऑन हर सेकेंड विजिट, लेकिन जब वो वहाँ जाती हैं तो मिसेस डार्लिंग का बिहेवियर कुछ अच्छा होता नहीं है, है ना, वो बस बहुत बेरुखी से बात करती हैं, तो ये वापस चली आती हैं। फिर ये दोबारा वहाँ जाने का निश्चय करती हैं। ऑन हर सेकेंड विजिट, ये अपने दूसरी यात्रा के दौरान 246 यानी 46 होता है वहाँ का नंबर, मार्कोनी स्ट्रीट, ये वो एड्रेस होता है मार्कोनी स्ट्रीट नंबर 46, जो कि इनकी माताजी ने बताया होता है। तो ये उस एड्रेस पर वापस से जाती हैं। She could get entry into the house as Mrs Darling's 15 year old daughter open the door. वो वहां पर इसलिए जा पाती हैं क्योंकि मिसेस डार्लिंग की जो 15 साल की बेटी होती है वो दरवाजा ओपन करती है और वो इनको अपने घर के अंदर आने का निमंत्रण देती है, क्योंकि मिसेस डार्लिंग जो होती हैं वो उस वक्त घर पर नहीं होती हैं। Her mother was not at home, तो वो घर पर नहीं होती हैं और इनकी बेटी को पता नहीं रहता है कि ये कौन है, तो उनकी बेटी तो मासूम रहती है, तो वो इनको घर के अंदर आने के लिए बोलती है, क्योंकि जब मार्गा मिंको जी जाती हैं तो वो बोलती हैं कि मिसेस डार्लिंग से मिलना है, तो वो बताती हैं कि वो अभी कुछ काम से बाहर गई हैं, आप वेट कर लीजिए, वो अभी आती होंगी। और वो इनको अपने घर के अंदर बुला लेती हैं और ये उनके घर के अंदर जाती हैं। The girl led her to the living room, तो वो जो लड़की होती है इनको लिविंग रूम में लेकर के जाती है। Where to the narrator's dismay things belonging to her mother were arranged in bad manners. जहां पर जो हमारी नैरेटर होती हैं वो देखती हैं कि इनके माता जी का जो सामान था, इनकी जो मदर्स की बिलोंगिंग्स थी, इनके माता जी का जो सामान था वो वहां पर बहुत ही गंदे तरीके से रखा हुआ था। और ये देख करके जो नैरेटर होती हैं वो बहुत ज्यादा दुखी हो जाती हैं, उनको बहुत ज्यादा पीड़ा होती है। क्यों? क्योंकि उन वस्तुओं से इनकी माता जी की यादें जुड़ी होती थी, है ना, और वो वस्तुएं चूंकि इनकी माता जी की थी तो यादें भी जुड़ी हुई थी, और इनकी माता जी और ये बहुत ख्याल रखते थे उन वस्तुओं को अच्छे से रखने में। लेकिन जब वो यहां आती हैं तो देखती हैं कि वो बहुत ही गंदे तरीके से रखे हुए हैं, है ना, तो ये देख करके उनको बहुत ही ज्यादा दुख होता है, अफसोस होता है। Mrs Darling's daughter innocently told the narrator, Mrs Darling की जो बेटी होती है वो बहुत ही मासूमियत के साथ नैरेटर से बताती है that they were using all the antique plates, कि उनकी जो बेटी होती है वो तो मासूम होती है, उसको क्या पता कि ये सामान किसका है, तो वो नैरेटर से बताती है कि ये देखो हम लोग ये जो सारे सामान हैं इनको कैसे यूज करते हैं, इनका प्रयोग करते हैं, जैसे एंटीक प्लेट्स, जैसे जो एंटीक प्लेट्स है, जो पुरानी बहुमूल्य जो प्लेट्स हैं हम उनमें खाना खाते हैं, है ना। क्रॉकरी, जो भी बर्तन के सामान हम उनको यूज करते हैं, चांदी के बर्तन में हम लोग खाते हैं, एंड कटलरी, है ना। तो इन सारी चीजों के बारे में हम लोग चांदी के छुरी और चम्मच का प्रयोग करते हैं, ये सारी चीजें वो बताती हैं। और इससे नैरेटर, जो हमारी नैरेटर होती है उनको बहुत ही दुख होता है। क्यों दुख होता है? क्योंकि वो सामान उनका है, लेकिन इस पंद्रह साल की लड़की को नहीं पता होता है कि ये सामान उनका है। तो हमारी नैरेटर को वहाँ बहुत ही ज्यादा घुटन महसूस होने लगती है। The narrator took an impulsive decision to leave everything behind as the precious objects owned by her mother has lost their value. और जो नैरेटर होती हैं वो तत्काल ये निश्चय करती हैं कि इन सारी चीजों को छोड़ देना, भूल जाना ही बेहतर होगा, क्योंकि ये कीमती थी, क्योंकि ये इनकी माता जी की यादों से जुड़ी हुई थी, लेकिन ये जो कीमती वस्तुएँ थी इन्होंने अपनी कीमत गिरा दी है, अब इनकी कोई कीमत नहीं रह गई है। क्यों कोई कीमत नहीं रह गई है? क्योंकि अब ये किसी और के अधिकार में है और उन्होंने इसको यूज करके जो इसकी कीमत थी, क्योंकि उसकी कीमत तभी थी कि ये इनकी माता जी से संबंधित थी, है ना, तभी उसकी कीमत थी। अब कोई सामान दूसरा यूज कर रहा है और बहुत ही गंदे तरीके से यूज कर रहा है, तो अब उन वस्तुओं की कोई कीमत नैरेटर के लिए नहीं रह गई थी। Also these objects associated with her mother were now in strange surroundings. और ये जो सारी वस्तुएँ थीं ये इनके माता जी से संबंधित थीं और ये अब एक बहुत ही विचित्र माहौल में थीं। तो अब ये इनके लिए पॉसिबल नहीं था कि ये सामान अगर वापस ले भी जाती हैं तो इनके मन में ये वाला ख्याल रहेगा कि ये वस्तुएँ कितने गंदे तरीके से रखी हुई थी, है ना, तो ये वैसे भी उचित नहीं होता, इसीलिए इन्होंने इस चीज को भूल जाने का निर्णय कर लिया। The narrator decided to forget her past. Narrator ने अपने अतीत को भुलाने का निश्चय कर लिया। As it brought back bitter memories, क्योंकि ये वापस से बुरे जो यादें हैं, बुरी यादें हैं, उनको ये वापस ले आता, इसलिए उन्होंने भुलाने का निश्चय किया था। Her mother was no more there to revive the pleasant memories. उनकी माता वहाँ नहीं थी जो इनकी अच्छी यादों को वापस से रिवाइव कर पाएँ, वापस से पुनर्जीवित कर पाएँ या उस चीज को दोहरा पाएँ। तो ये हमारी स्टोरी थी। The narrator walked out of Mrs Darling's house. अब नैरेटर जो होती हैं वो मिसेस डार्लिंग के घर से वापस आती हैं, deciding that she would never come back to this house to see or tell away her family's possessions. वो कहती हैं, वो डिसाइड करती हैं, वो निश्चय करती हैं कि अब वो वापस से इस पते पर, इस घर में कभी भी नहीं आएँगी और उस वो जो सामान उनके परिवार का जो सामान था उसको भी लेने नहीं आएँगी। As she had no place to keep all of it, क्योंकि उनके पास अब जगह भी नहीं है इन सारी वस्तुओं को रखने की, क्योंकि पहले इनका खुद का घर होता था। अब जो हमारी नैरेटर हैं ये एक छोटे से कमरे में रहती हैं जहाँ पर बहुत ही सीमित मात्रा में स्पेस होता है, बहुत ही छोटा सा कमरा होता है जहाँ पे सारे सामान रखे होते हैं, तो इनके घर में जगह भी नहीं है और वो जो वस्तुएँ हैं, है ना, अब उनकी वो कीमत भी नहीं रही क्योंकि किसी ने उसकी कीमत को गिरा दिया है, उसको गंदे तरीके से यूज करके और उसके साथ बुरा एक्सपीरियंस जोड़ करके। अगर ये जाती और मिसेस डॉर्लिंग अच्छे से स्वागत करती, इनको उनका सामान बहुत ही रिस्पेक्ट के साथ दे देती, क्योंकि उन्होंने ये प्रॉमिस किया था कि वो सारा सामान सुरक्षित रखेंगी, उनको यूज करने के लिए नहीं बोला गया था ना, उन्होंने कहा था, उन्होंने सुरक्षित रखने के लिए कहा था। तो जब कोई व्यक्ति ये प्रॉमिस करता है कि सामान को सुरक्षित रखा जाएगा तो उससे ये एक्सपेक्टेशंस होती हैं कि वो उन वस्तुओं को यूज नहीं करेगा, लेकिन वो खुद उसको यूज कर रही थी। और चूँकि वो बचपन में अपने परिवार में उन्होंने बताया होगा कि ये सारे सामान मेरे खुद के हैं, इसीलिए जो उनकी बेटी थी उसको ऐसा लग रहा था कि वो सारा सामान उसका खुद का है। और मिसेस डॉर्लिंग इसीलिए मार्गा मिंको जी को अपने घर के भीतर नहीं बुला रही थी। क्यों? क्योंकि फिर उनकी बेटी पूछ लेती कि ये कौन है, तो वो क्या बताती, तो ऐसी स्थिति ना आए, इसीलिए वो जो है मिसेस मार्गा मिंको जी को पहचानने से इनकार कर देती हैं। ये सारी चीजें हैं। अब चलते हैं हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर की तरफ। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर देख लेंगे। पहला क्वेश्चन है, describe the narrator's first and second visit to Mrs Darling house. आप मिसेस जो हमारी नैरेटर हैं उनकी जो पहली यात्रा है, जो पहली विजिट है, जब वो मिसेस डॉर्लिंग के घर पे जाती हैं, उनके बारे में आपको बताना है, वर्णन करना है। After the second world war, दूसरे विश्व युद्ध के बाद, the narrator return to her home town, narrator अपने घर वापस आती हैं। And remember the address that her mother gave to her, और वो उस पते को याद करती हैं जो उनकी माता जी ने उनको दिया हुआ होता है। The address was of a lady named Mrs Darling, और जो एड्रेस होता है वो एक महिला के नाम पे होता है जिनका नाम मिसेस डॉर्लिंग होता है। Who was an old acquaintance of the narrator's mother, जो कि इनकी माता जी की एक पुरानी परिचित महिला होती हैं। मिसेस एस, यानी कि इनकी माता जी का नाम मिसेस एस रहता है। She took away all the precious belongings of Mrs S. तो मिसेस जो डॉर्लिंग होती हैं वो सभी जो बेशकीमती वस्तुएँ होती हैं जो मिसेस एस को बिलोंग करती हैं वो सारा सामान ले जाती हैं। While pretending to keep them safe, जबकि वो ये दिखावा करती हैं कि वो उन वस्तुओं को सुरक्षित रखेंगी। But she did not intend to return any of her belongings, लेकिन उनकी कोई भी मंशा उन्हें वापस करने की नहीं होती है।
And that is why she refuse to recognise the narrator, और इसीलिए उन्होंने नैरेटर को पहचानने से इनकार कर दिया था। When she came to her house, जब वो उनके घर आई, when the narrator requested her to talk for a minute, और जब नैरेटर ने मिसेस डॉर्लिंग से एक मिनट बात करने के लिए याचना की, प्रार्थना की, रिक्वेस्ट की, she refused and did not invite her in, तो मिसेस डॉर्लिंग ने मना कर दिया और उनको अंदर नहीं आने दिया। When the narrator saw her wearing Mrs S green knitted cardigan, और जब नैरेटर ने देखा कि मिसेस एस की जो ग्रीन, जो कि हरी नाइटेड कार्डिगन थी, नाइटेड का मतलब होता है ऊन से बनी हुई, कार्डिगन का मतलब होता है स्वेटर, तो जो हमारी नैरेटर होती हैं वो देखती हैं कि मिसेस एस का जो हरा ऊन का जो स्वेटर होता है, है ना, वो पहन रखा था किसने, वो पहन रखा था मिसेस डॉर्लिंग ने। She tried to hide behind the door, तो मिसेस जो डॉर्लिंग थी वो डोर के पीछे छिपने का प्रयास करती हैं कि कहीं ये स्वेटर पहचान ना लें, लेकिन मार्गा मिंको जी उसको पहचान जाती हैं। She also told the narrator, वो, वो नैरेटर से ये भी कहती हैं, कौन, Mrs Darling, that she did not expect anyone to come back after war, कि वो उम्मीद नहीं करती थी कि कोई उस युद्ध के बाद वापस भी आएगा। And regretted that she could do nothing for her, और वो, अ, जो है रिग्रेट करती हैं, अफसोस करती हैं कि वो कुछ मदद नहीं कर पाई उनके लिए। And shut the door cautiously, और उन्होंने दरवाजा बहुत ही सावधानी पूर्वक बंद कर लिया ताकि घर के भीतर जो उनकी बेटी है, परिवार के लोग हैं, वो जान ना पाए कि कौन आया है। During the author second visit, अब ऑथर की दूसरी यात्रा के दौरान Mrs Darling had gone out, Mrs Darling बाहर जा चुकी थी। And a 15 years old girl opened the door, और 15 साल की एक बच्ची ने दरवाजा खोला। She invited the narrator, उसने नैरेटर को इनवाइट किया, आमंत्रित किया, इनसाइड यानी कि घर के अंदर, and even offered her tea, और यहाँ तक कि उनको चाय के लिए भी पूछा। As soon as the narrator entered the living room of the house, और जैसे ही नैरेटर उस घर के लिविंग रूम में प्रवेश करती हैं, she was horrified, वो भयभीत हो जाती हैं, because she found all her mother's belonging kept in a strange atmosphere. तो वह भयभीत इसलिए हो जाती हैं कि वो देखते हैं कि उनके माता जी की जो सारी वस्तुएँ होती हैं वो एक अजीब से वातावरण में रखी हुई होती हैं, बेतरतीब तरीके से रखी हुई होती हैं। The narrator was in midst of all her mother's precious belongings, और जो नैरेटर होती हैं वो अपने माता जी के सभी बेशकीमती सामानों के बीच में होती हैं। द सिल्वर कटलरी, जो उनके चांदी के चम्मच और बाकी सामान होते हैं, टेबल क्लोथ्स जो मेजपोश होती है, कैंडल होल्डर जिसमें मोमबत्तियाँ लगाई जाती हैं वो होल्डर होता है, एंटीक प्लेट्स और जो बेशकीमती प्लेट्स होती हैं। एंड फेल्ट ऑप्रेस्ड, और वो बहुत ही ज्यादा दुखी महसूस करती हैं, because they were arrange in tasteless manner, क्योंकि वो बहुत ही गंदे भद्दे तरीके से रखे होते हैं। With the ugly furniture in a room that was filled with a muggy smell, और वो बहुत ही बदसूरत फर्नीचर यानी कि, अ, जो है मेज पे रखे होते हैं, है ना, जहां पर एक बहुत ही, अ, सीलन भरी स्मेल आती है, दुर्गंध आती है। This sight made her really sad, और इस दृश्य ने नरेटर को बहुत ही ज्यादा दुखी कर दिया। And she decided to forget the address, और उन्होंने इस पते को भुलाने का निश्चय कर लिया। आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है आपके लिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। What do you learn about the character of Mrs. Darling from the story The Address? आप मिसेस डार्लिंग के कैरेक्टर के बारे में क्या आपने सीखा इस चैप्टर को पढ़ करके? इंट्रोडक्शन तो हम देखेंगे कि मिसेस डार्लिंग जो थी वो नैरेटर की माता जी की पुरानी परिचित थी और वो बीच में गायब हो गई थी, फिर एक बारी वो पुनः प्रकट हो जाती हैं। कनिंग एंड डिसीटफुल, वो बहुत ही ज्यादा धूर्त और मक्कार महिला होती हैं, है ना। Mrs Darling was a very cunning lady, बहुत ही मक्कार महिला होती हैं। As she came after a long time renewed her friendship, वो काफी दिनों के बाद वापस आती हैं और अपनी दोस्ती को फिर से नया कर लेती हैं, रिन्यूड कर लेती हैं with Mrs S, Mrs S के साथ, and suggested to keep all her precious belonging safe by taking them of her own house. और वो ये प्रस्ताव देती हैं, सुझाव देती हैं कि वो सारा सामान अपने साथ रखेंगी बहुत ही सुरक्षित तरीके से। She deceived Mrs. S because she had no intention of returning the valuable objects. और वो मिसेस एस को धोखा देती हैं क्योंकि उनकी कोई भी मंशा नहीं होती है उन सामान को, कीमती सामानों को वापस करने की। मैनिपुलेटिव, वो बहुत ही मैनिपुलेटिव होती हैं, यानी कि किसी को भी बहका सकती हैं, उनके अंदर बहकाने की क्षमता होती है और वो मिसेस एस को मैनिपुलेट कर लेती हैं, है ना, कि वो उनकी मदद कर रही हैं उन सामान को खुद के साथ ले जाने में, जबकि क्या होता है वास्तव में उनके मन में लालच होता है मिसेस डार्लिंग के मन में। र्यूड एंड इनह्यूमन, वो बहुत ही ज्यादा रूड होती हैं, यानी कि बहुत ही कठोर होती हैं। When the narrator went to Mrs Darling house to claim her mother's belonging, जब नैरेटर जाती हैं अपने माताजी के सामान पर अधिकार प्राप्त करने, she refuse to recognise her, वो मना कर देती हैं उनको पहचानने से और उनको नहीं पहचानती हैं। ठीक है, तो ये सारी चीजें हैं। सेल्फिश, वो बहुत ही ज्यादा सेल्फिश होती हैं क्योंकि मिसेस एस उनके ऊपर इतना भरोसा करती हैं, है ना, इतना भरोसा करती हैं और ये उस भरोसे को तोड़ देती हैं और सारा सामान ले जाती हैं और उसके बाद उनकी बेटी को पहचानती भी नहीं है। तो यहां पर ये बताया गया है कि कैसे ये सेल्फिश होती हैं, स्वार्थी होती हैं।
अनग्रेटफुल एंड इल मैनर, ये कृतज्ञ होती हैं, है ना जी, यानी कि इनको कोई वैल्यू नहीं रहती है कि कोई इनका, इनको, इनके ऊपर कितना बिलीव करता है, है ना, तो ये सारी मदद भूल जाती हैं। Mrs Darling was using all of Mrs S S belongings, तो मिसेस जो डॉर्लिंग होती है वो मिसेस एस के सभी जो सामान होते हैं उनको अपने घर में यूज कर रही होती हैं। She even wore the green knitted cardigan, वो यहाँ तक कि उनका हरे रंग का ऊन का बना हुआ जो स्वेटर था उसको भी पहनी होती हैं, जो कि मिसेस एस का होता है। She took advantage of Mrs S fear of war, वो मिसेस एस के वॉर के प्रति जो युद्ध था, जो वॉर था यानी युद्ध का जो समय था, उनका जो डर था, युद्ध का जो डर था, उसके डर का फायदा उठाया था मिसेस डॉर्लिंग ने। She took away all her nice things, वो सारी जो अच्छी चीजें थी वो उन्होंने रख ली थी। And made no effort to return them, और उन्होंने उनको वापस करने का कोई भी प्रयास नहीं किया। And did not even tell the narrator about the mother's possessions, और यहाँ तक कि उन्होंने नैरेटर को भी, जब नैरेटर उनके घर में गई तो नैरेटर ने उन सामान के बारे में पूछा नहीं, वो बात करने वाली थी, लेकिन मिसेस डॉर्लिंग ने खुद से नहीं बताया। और जब नैरेटर ने कहा कि मुझे आपसे कुछ बात करनी, तो उन्होंने बोला मैं बिजी हूं, मेरे पास अभी वक्त नहीं है, बाद में आना। यानी कि उनकी कोई भी इंटेंशन नहीं होती है सामान को लौटाने की। तो ये था। How does the story revolve around the address, give examples from the text. कहानी उस पते के इर्द गिर्द कैसे घूमती है? तो आपने देखा कि वो जो पता होता है, है ना, उसी पते पर इनके माता जी की जो बिलोंगिंग्स होती है वो वहाँ पर रखी हुई होती है, और मिसेस डॉलिंग नाम की जो पुरानी परिचित होती हैं वो ये सामान ले जाती हैं। इसीलिए मिसेस एस की जो बेटी होती हैं मार्गा मिंको जी, वो इस पते पर जाती हैं, दो बारी जाती हैं ताकि अपने माता जी की जो बिलोंगिंग्स है उनको ये छू पाएं, देख पाएं, महसूस कर पाएं, उनको ले पाएं, लेकिन ऐसा नहीं हो पाता है। और ऐसे हमें पता चलता है कि ये पूरी कहानी जो है, इसीलिए द एड्रेस, जो वो एड्रेस है उसी पते के इर्द गिर्द घूमती है, इसीलिए हमारे चैप्टर का नाम भी द एड्रेस है। ठीक है जी, ये आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ये आपके लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस थे। चलिए, what happened when the narrator visits Mister Darling for the first time, क्या हुआ जब नैरेटर पहली बार गई? तो नैरेटर जब पहली बार 46 मार्कोनी स्ट्रीट में गई तो क्या हुआ? डॉर्लिंग डिनाइड रिकॉग्नाइजिंग हर, तो मिसेस डॉर्लिंग ने उनको पहचानने से मना कर दिया। And showed no intention of returning the belongings of the narrator's family, और उन्हें कोई भी इंटरेस्ट, रुचि नहीं दिखाई किस चीज में, उस बिलोंगिंग्स को, उन सामानों को वापस करने में। Mrs Darling did not even talk to her, Mrs Darling ने यहाँ तक कि ठीक से बात भी नहीं करी उनसे।
Why did Mrs Darling refuse to even talk to the narrator? क्यों उन्होंने मना कर दिया बात करने से? क्यों? क्योंकि उनको डर था कि अगर बात होगी तो ये उन सामानों की भी बात होगी, और वो सामान चूंकि ये यूज कर रही थी बहुत महंगे सामान थे, इनके मन में लालच भी था, इसलिए मिसेस डार्लिंग ने रिफ्यूज कर दिया था बात करने से। स्क्रीनशॉट ले लेंगे बेटा आप लोग। What had the narrator noticed during, uh, her visit to her house during the first half of the war? तो वॉर के फर्स्ट हाफ में नरेटर ने अपने घर में क्या नोटिस किया? तो उन्होंने नोटिस किया कि उनके घर में कुछ ऐसा लग रहा था, कुछ अजीब सा माहौल है, क्योंकि जो सामान था वो गायब था अपनी जगह से, है ना। तो ये नरेटर ने नोटिस कर लिया था। फिर उनकी माताजी ने बताया कि वो जो सारा सामान था, जो सारा सामान था वो मिसेस डार्लिंग अपने साथ लेकर के गई हैं सुरक्षित रखने के लिए। What explanation did Mrs Darling give for taking the belongings of Mrs S? तो क्या एक्सप्लेनेशन, क्या वर्णन किया था मिसेस डार्लिंग ने वो सारा सामान मिसेस एस से ले जाने के लिए? तो उन्होंने एक्सप्लेनेशन दिया था कि वॉर में कुछ भी हो सकता है, तुम लोग ज्यूज हो, यहूदी हो, है ना, अब वॉर में क्या होगा क्या नहीं ये किसको पता है, अब सामान सुरक्षित बचे या ना बचे, तो ऐसा करते हैं आपका सामान मैं अपने साथ सुरक्षित रख लेती हूं, वॉर के बाद आप में के परिवार में से जो भी जीवित बचेगा वो आकर के अपना सामान ले लेगा। तो ऐसा उन्होंने कह के उनको बहका दिया था। इसलिए मिसेस एस जो थी वो willingly agreed to the idea, उन्होंने इच्छा से उस विचार पर सहमति जता दी थी। Did the narrator feel convinced that Mrs S, that Mrs Darling was the right person to keep all the their valuable in safe custody? क्या जो नैरेटर थी वो सहमत थी, कन्विंस्ड थी कि मिसेस डार्लिंग जो थी वो सही महिला थी वो सारी बेशकीमती वस्तुओं को रखने के लिए? नहीं, मिसेस एस जो थी वो सहमत थी, लेकिन मिसेस एस की जो बेटी होती है, जो हमारी नैरेटर होती है मार्गा मिंको जी, वो सहमत नहीं होती हैं। उनको ऐसा लगता है कि यार कोई खुद से कैसे कह सकता है, है ना, कोई खुद से कैसे कह सकता है कि लाओ अपना सारा सामान मुझे दे दो, मैं सुरक्षित रखूंगी, है ना। तो वो कन्विंस नहीं होती हैं। तो यही होता है। What was Mrs S opinion about Mrs Darling? Mrs S का क्या मानना होता है, क्या, क्या राय होती है मिसेस डार्लिंग के बारे में? तो मिसेस एस की राय ये होती है कि मिसेस जो डार्लिंग है वो बहुत ही रिस्की काम कर रही हैं, बहुत ही रिस्क वाला काम कर रही हैं। क्यों? क्योंकि हिटलर के सैनिक आसपास घूम रहे हो, हो सकते हैं ना कि वो घूम रहे हो, वॉर का टाइम चल रहा है, कब क्या हो जाए। तो मिसेस जो डार्लिंग है वो बहुत बड़ा काम कर रही है, बहुत रिस्क वाला काम कर रही हैं, तो वो बहुत भरोसा कर रही होती हैं मिसेस डार्लिंग के ऊपर।
What was the narrator's first impression about Mrs Darling? Narrator का मिसेस डार्लिंग की छवि पर पहला प्रभाव क्या था? तो पहला प्रभाव तो ये पड़ा कि उन्होंने अपने परिवार में देखा कि उनका सामान, कुछ सामान गायब है। अपान इंक्वायरिंग, और जब उन्होंने पूछताछ करी तो उन्हें पता चला मिसेस डार्लिंग के बारे में। हर मदर इन्फॉर्म्ड हर, उनकी माता ने उनको बताया that Mrs Darling was taking this possession to her home for safe keeping, safe keeping till the end of the war. कि उनकी माता जी ने बताया कि मिसेस डार्लिंग सारा सामान अपने साथ सुरक्षित रख रही हैं जब तक कि युद्ध खत्म ना हो जाए। She was initially apprehensive about the lady, but the rebuking look from her mother was enough to drop the topic. Her first encounter with her was also a brief one. She could only catch a glimpse of her. तो उनका पहला एनकाउंटर बहुत ही संक्षिप्त था, वो सिर्फ एक क्षण के लिए ही उनको देख पाई थी और वो नोटिस कर पाई थी कि उनकी पीठ काफी चौड़ी है, ब्रॉड बैक है, ये वो देख पाई थी बस। Why did the narrator reach the station without having paid much attention to things on the way? क्यों नैरेटर जो है स्टेशन पर पहुँच गई बिना ज्यादा ध्यान दिए, जो, अ, रास्ते में जो भी थिंग्स थी, जो भी, अ, चीजें थी, उन पर बिना ज्यादा ध्यान दिए वो क्यों स्टेशन पहुँच गई? क्यों? क्योंकि वो जो रास्ता था वो उनको पुराने दिनों की याद दिलाता था और वॉर के समय की याद दिलाता था। वो नहीं चाहती थी कि उनका ध्यान फिर से वहीं जाए, क्योंकि वॉर में लोग बहुत कुछ खो देते हैं, अपनों को खो देते हैं, अपना घर खो देते हैं। उसका जो प्रभाव होता है वो पीढ़ियों तक चलता रहता है। When Mrs. Darling denied entry or talking to the narrator, जब मिसेस डार्लिंग ने मना कर दिया नैरेटर से बात करने के लिए, Mrs. Darling returned to the station without having paid much attention to things on the way. तो मिसेस जो हमारी, अ, क्या कहते हैं नैरेटर होती हैं, वो वापस आ जाती हैं बिना ज्यादा ध्यान दिए उन वस्तुओं पर जो रास्ते में थी। Though she passed through all places familiar to her, हालाँकि वो सभी जगह से गुजरती हैं जो कि उनके लिए परिचित थी। She did not want to upset herself with the sight of the streets and houses full of memories of earlier times. क्यों? क्योंकि वो खुद को और दुखी नहीं करना चाहती थी उन दृश्यों से जो दृश्य उनके मन में उनके बचपन की यादों से, उनके पहले की यादों से भरी हुई थी। वो खुद को उनसे परेशान नहीं करना चाहती थी। परेशान इन द सेंस इसलिए कि कुछ अच्छी यादें भी थी, लेकिन जब वॉर का समय आया तो वो अच्छी यादें बुरी यादों में, बहुत ही ज्यादा बुरी यादों में बदल गई। तो वो नहीं चाहती थी कि वो यादें इनके मन में फिर से आएं, क्योंकि ये फिर बहुत ज्यादा दुखी हो जाएँगी, है ना। इसलिए उन्होंने ज्यादा ध्यान नहीं दिया। Describe Mrs Darling, Mrs Darling के बारे में वर्णन कीजिए। तो Mrs Darling a broad backed women, एक चौड़ी पीठ वाली महिला होती हैं, was apparently an old acquaintance of Mrs S.
जो कि मिसेस एस की पुरानी परिचित होती हैं, whom she hadn't seen for years, जिनको उन्होंने बहुत दिन से नहीं देखा होता है। Mrs Darling had suddenly turned up, Mrs Darling अचानक से एक दिन प्रकट हो जाती हैं, एंड रिन्यूड देयर कॉन्टैक्ट, और वो फिर से अपने संबंधों को नया कर लेती हैं। Mrs Darling was a very shrewd lady. She took away all the precious belongings of Mrs. S and had no intention of returning them. तो उनकी कोई भी मंशा उन वस्तुओं को वापस करने की नहीं होती है। ये इस कहानी में आपने पढ़ लिया है और आपको अच्छे से ये समझ में आ गया है। What did Mrs S ask her daughter to remember? Mrs S ने अपनी बेटी से यानी कि ऑथर से क्या याद करने के लिए कहा? तो उन्होंने मार्कोनी स्ट्रीट नंबर 46 याद करने के लिए कहा, क्योंकि वहां पर इनका पूरा सामान सुरक्षित रखा गया था मिसेस डार्लिंग के द्वारा। यही यहां पर है। Why did the narrator hesitate for a long time to claim her belongings? क्योंकि वॉर खत्म हो चुकी थी, है ना, और वो इस चीज को महसूस कर रही थी, है ना, और वो क्या था, but she started missing her family's belongings. फिर थोड़े समय बाद वो अपने परिवार की जो वस्तुएं थी उनको मिस कर रही थी, उनको याद कर रही थी। ऑन सेकेंड थॉट, और दू, दूसरा ये था, she was rather afraid to see and touch all those objects, कि वो इनको छूने से और देखने से घबरा भी रही थी, क्योंकि इनसे इनकी माँ की यादें जुड़ी हुई थी जो कि अब इस दुनिया में नहीं थी, उनसे वॉर की यादें जुड़ी हुई थी जो कि बहुत ही दर्दनाक उनकी यादें थी, बहुत ही दुख भरी यादें हैं। इसलिए वो जो है क्या कहते हैं, थोड़ा लंबे समय तक उन्होंने वेट किया उस उन वस्तुओं पर अपना क्लेम करने से, दावा करने से। That reminded of her dear mother who was no longer alive, कि उनके माता जी के बारे में जो कि अब जीवित नहीं थी, है ना, तो वो नहीं चाहती थी कि ये सारी चीजें उनको याद आए। I was absolutely not interested in all that stored stuff. Who was not interested? मेरा उन संग्रहित वस्तुओं में बिल्कुल भी रुचि नहीं थी। ऐसा कौन बोल रहा था? ऐसा ऑथर बोल रही थी। Actually the narrator was not interested in the stored stuff that earlier belong to her mother. वास्तव में नरेटर की उन वस्तुओं में कोई भी रुचि नहीं थी जो कि पहले उनकी माताजी से संबंधित थी। She was to horrified, क्योंकि वो बहुत ज्यादा डर गई थी, to see the things which would reminded her of her dead mother, क्योंकि वो चीजें उनको उनकी जो है मरी हुई माता जी के बारे में याद दिलाती थी। Now the things which once belong to her mother, अब जो चीजें थी जो उनकी माता जी से संबंधित थी, did not give her a good feeling, वो उनको अच्छी यादें नहीं दे रही थी क्योंकि अब उन पर किसी और का अधिकार था। तो इन चीजों से वो बहुत ज्यादा भयभीत हो गई थी, घबरा गई थी, इसलिए उन्होंने बोला कि मेरा अब उन वस्तुओं में कोई भी रुचि नहीं।
Why did the narrator decided to visit Mrs Darling house the second time? तो दूसरी बार क्यों उन्होंने जाने का निश्चय किया? The narrator grew impatient and her curiosity started troubling her. तो उन, वो बहुत ही अधीर हो गई और उनकी क्यूरियोसिटी बढ़ती जा रही थी, जिज्ञासा कि यार ऐसा क्यों हो गया, उन्होंने मेरे साथ ऐसा क्यों बिहेव किया, मुझे अपने माता जी का सामान देखना है क्योंकि पहली विजिट में वो देख नहीं पाई थी, इसलिए। She wanted to see all those belongings, वो सारा, वो सारा सामान देखना चाहती थी, that were once possessed by her mother, जिन पर एक, कभी इनकी माता जी का अधिकार था। She wanted to touch them, वो उनको छूना चाहती थी, टू फील देम, उनको महसूस करना चाहती थी, एंड टू रिमेंबर देम, उनको याद करना चाहती थी। She decided to visit Mrs Darling's house again, तो इसलिए उन्होंने मिसेस डार्लिंग के घर दोबारा जाने का निश्चय किया। Who was the narrator? Why was the narrator oppressed? Narrator क्यों दुखी हुई? नैरेटर दुखी हो गई क्योंकि उन्होंने देखा कि उनके माताजी का जो सामान है, जो उनके माताजी का सामान है, वो बहुत ही गंदे, बहुत ही भद्दे तरीके से रखा हुआ है। अब ये देख करके इनको बुरा लगा कि यार मेरी जब माताजी थी तो उन्होंने सामान को कितने प्यार से वो रखा करती थी और कितने भरोसे के साथ उन्होंने आपको दिया था, और आप उन वस्तुओं को एक तो यूज भी कर रहे हैं, ऊपर से सुरक्षित भी नहीं रखा है, और यहाँ तक कि मुझे घर में आने भी नहीं दिया। वो तो जब मिसेस डार्लिंग नहीं थी तब ये घर में जा पाई, है ना। तो इन सब सारी चीजों को सोच करके नैरेटर बहुत ज्यादा दुखी हो जाती हैं। You only notice when something is missing, आप तभी ध्यान देंगे जब चीजें आपके सामने नहीं हो जा, होंगी या वो खो जाएँगी। What human trait has been brought out by the narrator through these lines, तो मानवीय स्वभाव का कौन सा गुण यहाँ पर दर्शाया गया है। The narrator was absolutely correct, तो नैरेटर निश्चित रूप से सही थी। When she said, जब वो कहती हैं that we tend to notice things when they are missing, कि हम वस्तुओं को तभी याद करते हैं जब वे क्या होती हैं, हम चीजों पर तभी ध्यान देते हैं जब वो खो जाती हैं। इट इज ह्यूमन नेचर, ये मानवीय गुण है, मानवीय स्वभाव है, to take things for granted, कि वो चीजों को ऐसे ही हल्के में ले ले। We seldom ponder over the things lying around us because they are there. Their true worth is real-, realized when only when we don't find them in front of our eyes. तो उनकी असली कीमत हमें तभी पहचान में आती है जब वो वास्तव में हमारे सामने नहीं होती हैं। तो ये थी, ये थी हमारी कहानी, ये थी हमारी कहानी। तो ये आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स थे। इस कहानी को आपने बहुत ही शॉर्ट में बहुत ही अच्छे से समझ लिया कि आखिर इस कहानी में क्या बात की गई है। उम्मीद करता हूँ कि ये चैप्टर आपको अच्छे से समझ में आया होगा। मिलते हैं आपसे अगली क्लास में। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।